हाई दोस्तो मैं तापुसरा स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चेनल चलते रहा हूं में दोस्तो आज हम लोग बात करने वाले माइक्रोवेब न्यू मोडल के बारे में LG माइक्रोवेब का जो मोडल हो रहा है MJEN 326PK W दोस्तो यह जो मोडल है आपका वाइफाई मोडल है 32 इंजिस लिटर विद कान्वेक्शन विद चापोल मोडल है दोस्तो तो बीना देली के हम लोग वीडियो के अरबढ़ते हैं और सबसे पहले इसका लुक और कुछ हाईलाइट फीचर्स आपको देखा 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 है चलिए लेट्स स्टार्ट दोस्तो आप लुक देख सकते हैं लुक आपको बहुत ही एवन लुक दिया हुआ है विद आपका ग्लास विद फ्लावर पैटर्न के साथ ड्रोप डाउन डूर मिल जा रहा है दोस्तों यह मॉडूलर कीचन के लिए सबसे बेश्ट है और एकसेसरी का बात कर लेते हैं इसका रोटेसरी भी साथ-साथ में मिल जा रहा है और फीचर्स में आपको क्या-क्या मिल रहा है यह सब भी बारे में बात करेंगे तो यह आपको रोटेसरी देखा दे रहे दोस्तों यह रोटेसरी है और चारकोल लाइट हीटर है दोस्तों साथ-साथ में आपका जो हीटिंग एलिमेंट है वो भी आपका फुली एस्टेलेस इस्टिल के साथ चारकोल हेल्दी ओवेन 38 recipe क्या-क्या है वो भी बता देंगे 4001 auto cook menu वो भी बता देंगे सबसे बेश्ट इसका है जो दोस्तो जो panel है दोस्तो fully touch panel है दोस्तो no feather touch, full touch panel तो अब हम लोग बात कर लेते इसका auto cook menu के बारे में दोस्तो जैसे कि आप कुछ features देख चुके हैं rotessary, auto cook menu auto cook menu का अगर बात कर लेते हैं दोस्तो नॉर्माल microwave जो है आपका auto cook menu आपका 100 auto cook menu auto cook menu के पहले बारे बता दे auto cook menu आपका कितने तरह की आप खाना बना सकते हैं यह आप यूज कर सकते हैं या आप जैसे नॉर्माल microwave में क्या होता है 101 auto cook menu 125, 400 maximum 401 auto cook menu आपको मिल रहा है 401 auto cook menu आपको यह microwave मोडल में मिल जा रहा है अब basically हम लोगा होता है कि हम इसको यूज कैसे करें यह होता है जो आपको features जो आपको हम बताएं यह use कैसे करना है नॉर्माल आपको जैसे 265 में आपको यह model यह आपका सीख कबाब हमको बनाना है 265 auto cook menu में आपको क्या जोगडाइल तर्म करना है इसमें आपको वो सब कुछ नहीं करना है basically आपको करना क्या है सबसे पहले आपको Google Play Store में जाना है download करना है LG Apps search किजिएगा THINQ search करके आप download किजिएगा download करने के बाद आपको सबसे पहले microwave plug-in करना है plug-in करने के साथ आपको on करना है on करते के साथ देखिएगा आप अपर में wifi का option रहेगा press and hold 3 second रखिएगा और अगर आपको घर में wifi होगा सबसे पहला wifi अगर होगा तो wifi on रखिएगा और नहीं तो जो second mobile है एक mobile का hotspot on कर लिजेगा दूसरा mobile का wifi on कर लिजेगा ध्यान से सुनिएगा first mobile का hotspot on करके दूसरा mobile को जिस mobile में apps टाउनलोड है उसका wifi on कर लिजेगा और wifi connect कर लिजेगा और से microwave में wifi का option प्रेस and hold 3 second आपको प्रेस करना है दोनों first में आपको synchronize होगा आपको pairing हो जाने के बाद आपको thinking application में पहले जाना है countertop countertop में जाने के बाद आप synchronize हो गया आपको कोई भी autogook menu बनाना है easily आप वहाँ पर सर्च कर सकते है think seek up आप seek up आप सर्च किये वहाँ से आपको करना है send और नीचे जो आपका start button ने start button प्रेस कर दिना है total आपको कों सा mode में जाना है convection में जाना है ना grill में जाना है ना combi में जाना है कितना watt में जाना है कितना time लगेगा everything वह automatic लेगा वह आपको automatic लेगा जिससे क्या होगा आपको तोटल आप वह सर्च कीजिए गा सेड़ किजिए गा पस्टाट्स किजिए ने आपको और अतोंड ने मोण मयाया सकता का लता हैna यहाई अब बात कर लेते हैं है to 30 रेसिपी में आपको 30 तरक जैसे घर में आपको हट का फेशन है ओईल फ्री आपको खाना है वहां पर आपको 30 तरक आपको सुबह फोर डिनर फोर ब्रेकफास्ट फोर आपका सप्लिमेंट यह सब आपको अलग-अलग चार दिया हुआ साथ करके आप इसलिए आपका रेसिप में आपको 30 27 28 तक मिल जागा साथ में अगर कैस्वेक अगर आप अपलाई करना चाहते हैं क्रेडिट कार्ट से आप ले लिजेगा नो कोश्ट इमाई के साल सब्सक्राइब कर रहे हैं तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्र कर दें साथ साथ में बैल आकन को भी प्रेस कर दें जिसे न्यू वीडिया तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और कोई भी डाउट हो आप कॉमेंट सेक्षिन में भी कर सकते हैं साथ साथ में डिस्क्रिप्शन में हमारा फेस्बूक इंस्टाग्राम का भी लिक दिया हु तेंक यू